भारत सरकार ने आखिरकार अमेरिकी निर्माता जनरल एटॉमिक्स से इकतीस एम क्यू नौ बी प्रीडेटर ड्रोन के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। तीन बिलियन डॉलर मूल्य के इस सौदे को शुरुआत में अमेरिकी विदेश विभाग ने दो साल पहले मंजूरी दी थी। हालांकि, भारतीय रक्षा मंत्रालय को अंतिम खरीद निर्णय लेने में देरी का अनुभव हुआ। समझौते में पंद्रह एम क्यू नौ बी सी गार्डियंस और सोलह एम क्यू नौ बी स्काईगार्डियन ड्रोन का उत्पादन और वितरण शामिल है। इनका उपयोग समुद्री निगरानी और चीन और पाकिस्तान के साथ देश की सीमाओं की निगरानी के लिए किया जाएगा। लंबे समय तक चलने वाले मानवरहित प्रणालियों का अधिग्रहण चरणबद्ध होगा, जिसमें दस drone का पहला बैच बिना हथियारों के आएगा। सौदे की मंजूरी की औपचारिक घोषणा तब होने की उम्मीद है जब भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi अमेरिकी राष्ट्रपति Joe bidan से मिलेंगे। जनरल एटॉमिक्स का M Q नौ बी drone एम क्यू नौ रीपर का एक प्रकार है जो हेलफायर मिसाइलों को ले जा सकता है। स्काईगार्डियन संस्करण की उड़ान क्षमता 40 घंटे से अधिक है और यह उपग्रह के माध्यम से क्षितिज पर उड़ान भर सकता है। प्लेटफॉर्म में क्रांतिकारी लिंक्स मल्टी मोड रडार, एक उन्नत इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड सेंसर और एक स्वचालित टेक ऑफ और लैंडिंग क्षमता है। सी गार्डियन एक समुद्री एम क्यू नौ बी है जिसमें एक विस्तृत क्षेत्र के समुद्री रडार, स्वचालित पहचान प्रणाली, इलेक्ट्रॉनिक समर्थन उपाय और एक स्वनिहित पनडुब्बी रोधी युद्ध मिशन किट है। ये वास्तविक समय में खोज कर सकता है और समुद्र की सतह के ऊपर और नीचे गश्त कर सकता है। पड़ोसियों बीजिंग और इस्लामाबाद के साथ बढ़ते तनाव के बीच drone से भारतीय सेना को बड़ी मारक क्षमता प्रदान करने की उम्मीद है। 2022 में एक शीर्ष सरकारी अधिकारी ने आउटलेट को बताया कि प्रीडेटर की निषेधात्मक लागत के कारण भारत ने तीन बिलियन डॉलर का समझौता रद्द कर दिया था। देश मेक इन India पहल के हिस्से के रूप में अपने स्वदेशी रक्षा उत्पादों को भी प्राथमिकता देना चाहता था। सूत्र ने कहा, उच्च खरीद लागत के कारण रक्षा मंत्रालय एफएमएस के तहत सौदे में बेहतर अंतर्दृष्टि चाहता है, जो थोड़ा अपारदर्शी है।